बच्चों को मेरा नमस्कार। mk education channel में आपका स्वागत है। आइए बच्चों, आज हम English work Book पे कार्य करते हैं। पहली बार आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली महत्वपूर्ण वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहेगा। बच्चों, अन्य विषय के भी अगर अभ्यास की आवश्यकता होगी तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट बनी हुई है। कक्षा_3री, चौथी और 5वी के लिए हिंदी, अंग्रेजी, गणित विषय पे हमने जो अभ्यास पुस्तिकाओं पे कार्य किया है, वहाँ पे जाकर आप कठिनाई वाले जो आपके अभ्यास हैं या Worksheet है या गतिविधि है तो उस पर आप कार्य कर सकते हैं और अपनी समस्या को दूर कर सकते हैं। आज हम 69 नंबर के अभ्यास से 71 नंबर के अभ्यास तक कार्य करने वाले हैं, पेज नंबर 72 से 74 तक। अ, गतिविधि का नाम है रीड this. Opposite words दिए गए हैं यहाँ पे। अपोजिट यानी होता है उल्टे शब्द। तो आइए पढ़ते हैं, नीचे दिए गए वाक्यांशों को पढ़े। A big bear, a small bear. तो हम देख रहे हैं बिग यानी होता है बड़ा और ये स्मॉल यानी होता है छोटा, अर्थात बड़ा का उल्टा क्या हो जाएगा बच्चों, छोटा। आ फैट केट और आ थिन केट। पेट फैट यानी होता है मोटा और थिन यानी होता है पतला। तो फैट, अ, मतलब मोटा का उल्टा पतला। और, और लॉन्ग पेंसिल और शॉर्ट पेंसिल, लॉन्ग यानी होता है लंबा और शॉर्ट यानी होता है छोटा। तो जो बड़ा लंबा का उल्टा क्या हो जाएगा या अपोजिट क्या हो जाएगा, छोटा। हॉट यानी होता है गर्म और कोल्ड यानी होता है गर्म। हॉट यानी गर्म और कोल्ड यानी ठंडा। तो चाय जो होती है वो गर्म होती है और यहाँ पे कह रहा है कि कोल्ड टी यानी ठंडी चाय, तो गर्म का उल्टा ठंडा हो जाएगा। आ ड्राई शर्ट सूखी शर्ट और आ वेट शर्ट मतलब गीली, तो सूखा का उल्टा हो जाएगा गीला। और आ ओल्ड मैन मतलब पुराना, ओल्ड यानी पुराना और यंग यानी नया। तो ओल्ड यानी होता है, ओल्ड का अपोजिट English में यंग हो जाएगा और हिंदी में अगर कहें तो पुराना का उल्टा नया हो जाएगा। बच्चों, वीडियो अगर स्पीड में लग रही है तो वीडियो को रोककर आप इनके प्रश्नोत्तरों को लिख सकते हैं। पहली बार वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Worksheet नंबर 70 पे कार्य करते हैं। चित्र को देखकर शब्द लिखें। जैसा लिखा है बच्चों आपको वैसा ही लिखना है। तो अपोजिट वर्ड भी दिया गया है। फेट का अपोजिट थिन, शॉर्ट का अपोजिट लॉन्ग, इन का अपोजिट आउट, हॉट का अपोजिट कोल्ड, डे का अपोजिट नाइट और ओल्ड का अपोजिट यंग हो जाएगा। अब हम 71 नंबर के अभ्यास पे कार्य करते हैं। Find the opposite and write. विलोम शब्द को ढूंढकर आमने सामने लिखें। तो हमने यहाँ पे एक बार लिख दिया है और यहीं से अब हम इनके जो सही उत्तर हैं उनको यहाँ पे फिलअप करेंगे। तो अप के लिए डाउन, स्मॉल का उल्टा बिग, ओल्ड का उल्टा यंग, डे का उल्टा नाइट, इन का उल्टा आउट, लॉन्ग का उल्टा शॉर्ट, फैट का उल्टा थिन, हैप्पी का उल्टा सैड और हॉट का उल्टा कोल्ड हो जाएगा। इस तरह हमारे यहाँ पे अभ्यास भी कंप्लीट हो जाएंगे। तो ये था आज का हमारा महत्वपूर्ण अभ्यास। हम फिर मिलते हैं अगले अभ्यास में। तब तक के लिए मेरा नमस्कार। जय हिंद, जय भारत।